हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आज का लेक्चर जो हमारा रहेगा वो stock audit report की अंडरस्टैंडिंग के ऊपर रहेगा। तो एक छोटा सा टॉपिक है, एक ही लेक्चर बनेगा इसके ऊपर, तो जस्ट ज़रूरी टॉपिक है, one of the important topics हैं। तो मेरे को ये ज़रूरी था इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाना। तो काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था कि stock audit report के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाइए कि कैसे स्टडी करनी चाहिए, क्या क्या उसमें एलिमेंट्स होते हैं, तो कैसे देखना चाहिए stock audit report को। तो उसी को आज हम सीखेंगे, समझेंगे stock audit report के बारे में। मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपने चैनल की बाकी वीडियोस को नहीं देखा है तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी drawing power वाली वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। drawing power कैलकुलेशंस, वो वीडियो आपने देखी होगी तो ये वीडियो आपको बेहतर समझ में आएगी। तो उसका मैं लिंक इस वीडियो के एंड में डाल दूंगा, फ्लैश हो जाएगा आपकी स्क्रीन के ऊपर, तो आप वो वीडियो साथ में ज़रूर देखिएगा प्लीज़। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि stock audit report होती क्या है, ये क्यों करवाई जाती है, क्या पर्पस रहता है stock audit report का। देखिए, एक जो कस्टमर है, जो बोरोवर है bank का, जिसने bank से वर्किंग कैपिटल लोन्स लिए हैं। अब जैसे कि आप जानते हैं कि जो वर्किंग कैपिटल लोन्स जो लिए जाते हैं वो तीन चीज़ों में इन्वेस्टमेंट्स या सपोर्ट को हैंडल करने के लिए लिए जाते हैं, stock, debtors and creditors. Stock, debtors and creditors. तो bank स्टॉक और डेटर्स में इन्वेस्टमेंट्स के लिए या क्रेडिटर्स को पे ऑफ करने के लिए पैसा देता है क्लाइंट को। तो उसके बदले में अगर जब bank को देखना होता है कि क्लाइंट ने जो क्लाइंट को जो पैसा दिया गया है वो सही जगह यूज हुआ है कि नहीं हुआ, तो bank इनसे मंथली stock statements लेता है, मंथली stock statements लेता है, जिसमें क्लाइंट हर मंथ के अंत में, हर मंथ के एंड में कितना स्टॉक है, कितने डेटर्स हैं, कितने क्रेडिटर्स हैं, इनकी रिपोर्ट बना के देता है bank को। और bank उसके हिसाब से drawing power कैलकुलेट करता है और उसके हिसाब से ही bank month on month analysis करता है कि उसके स्टॉक, डेटर्स और क्रेडिटर्स की मूवमेंट किस डायरेक्शन पे जा रही है। पर इसमें एक रिस्क इन्वॉल्व है कि क्लाइंट, क्योंकि ये क्लाइंट का सबमिटेड डाटा है तो इसका कोई किसी ने जाके वेरिफिकेशन नहीं किया, कोई जाके इसको वेरीफाई नहीं करता, तो हो सकता है कि क्लाइंट इस डाटा को मैनिपुलेट करके दें, हो सकता है कि क्लाइंट इस चीज़ को गलत सबमिट करे bank को। तो इन चीज़ों को क्रॉस चेक करना प्लस क्लाइंट की फिजिकल फैक्ट्री को जाके चेकअप चेक करना, ये ज़रूरी है। तो वैसे तो ये bank के एम्प्लॉय भी कर सकते हैं काम, बट bank इस चीज़ में, आरबीआई या bank इस चीज़ में प्रेफर करता है कि एक इंडिपेंडेंट एजेंसी हो, एक इंडिपेंडेंट एजेंसी जो एक यूजुअली सीए फर्म ही होती है, जिसका एम्पैनलमेंट का पूरा प्रोसेस होता है stock audit के लिए।
वो एजेंसी इंडिपेंडेंटली फैक्ट्री को विजिट करके आए, वहाँ पे हालत देख के आए, वहाँ पे स्टॉक डेटर्स क्रेडिटर्स की फिगर्स को वेरीफाई करके आए और ये बताए हमें कि भाई क्लाइंट का कैसा वहाँ पे हाला, हालात हैं, कैसे उसकी स्टॉक की मेंटेनेंस है वहाँ पे, और जो फिगर्स क्लाइंट ने हमें stock statements में रिपोर्ट की हैं, जो वहाँ पे जो उन्होंने वेरिफिकेशन की है उसके साथ वो टैली हो रही है कि नहीं हो रही, ये तो नहीं है कि stock statement में ये फिगर्स को गलत रिपोर्ट कर दिया गया है हमें। तो एक इंडिपेंडेंट एजेंसी जाके इन चीज़ों को वेरीफाई करती है। तो ये करना मैंडेटरी है हर एक bank के लिए, stock audit करवाना बहुत ज़रूरी है। तो stock audit की frequency depends upon the ticket size हो सकती है। कई बार क्या होता है कि जो स्मॉल टिकट साइज लोन्स होते हैं, small ticket size loans, small ticket size से मेरा मतलब है कि एक दो करोड़, पचास लाख, एक करोड़, दो करोड़ तक, यूजली कई बैंक्स को मैंने देखा कि उसमें stock audit को वेव कर देते हैं कि छोटे क्लाइंट्स हैं, इनको ज़्यादा तंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो मीडियम और लार्ज टिकट साइज लोन्स हैं, जैसे स्मॉल से थोड़ा सा ऊपर आगे मान लीजिए टू करोड़, टू करोड़, ये एग्जांपल है जस्ट टू करोड़ की मेरी, टू करोड़ टू जैसे फाइव सिक्स करोड़ तक के लोन्स आगे, तो इसमें हम बोलते हैं कि चलो annual one time stock audit हो जाए, साल में एक बार stock audit उसका हो जाना चाहिए, ठीक है। अब जैसे और भी बड़े लोन्स आ जाते हैं दस करोड़ के आगे, बारह करोड़ के आगे, तो कई बार bank स्टिपुलेट कर देता है कि हाफ ईयरली stock audit होगा, हाफ ईयरली stock audit करना पड़ेगा, तो हर छह महीने बाद stock audit होगा उसका। बड़े लोन्स आ जाते हैं और भी बीस पच्चीस तीस करोड़ के आ जाते हैं, तो कई बार बैंक्स बोलते हैं कि क्वार्टरली stock audit होगा, क्वार्टरली stock audit होगा। यानी कि जितना बड़ा लोन होता है तो usually extent of verification number of times वो बढ़ जाता है। पर ये जरूरी नहीं है, मैंने पच्चीस तीस पचास करोड़ के लोन्स भी देखे हैं जिनमें एनुअल stock audit की भी कंडीशन रहती है। ये कोई मैंडेट नहीं है, ये bank टू bank कंफर्ट है कि उन्होंने किस तरह से वेरिफिकेशन करवानी है। लास्ट टू टू लास्ट मैंने क्वार्टरली स्टॉक ऑडिट्स की कंडीशंस को देखा हुआ है दूसरे बैंक्स की सैंक्शन लेटर्स के अंदर, तो इस तरह से ये सिस्टम चलता है। तो stock audit की ये सी एफ फीस लेती है, जैसे for example just an example कि उन्होंने बीस हजार प्लस टैक्सेस ये stock audit की फीस इन्होंने ली है, तो ये क्लाइंट से stock audit के चार्जेस रिकवर कर लिए जाते हैं। तो क्लाइंट को एक एडिशनल खर्चा पड़ता है stock audit का, तो यूजली हम स्मॉल जो होते हैं उनको stock audit पे लगाना अवॉइड करते हैं। हालाँकि कई bank लगाते भी हैं, ऐसा कोई वो नहीं है, मैं अगेन वही कर रहा हूँ कि ये कोई उस तरह से नॉर्म नहीं है कि hard and fast black and white norm है ये तो। बट आइडली छोटे लोन्स की जगह हम बड़े लोन्स को ज़्यादा इस तरह से मॉनिटर करें तो ज़्यादा बेहतर है। छोटे लोन्स को तो जो है वो सीसी लिमिट में बांधने की जगह ओडी लिमिट्स वगैरह के स्ट्रक्चर में ज़्यादा रखना बेहतर रहता है मॉनिटरिंग पर्पज़ के लिए या एक कन्वीनियंस के लिए रादर मॉनिटरिंग की जगह। तो ये एक stock audit report है, इसके बारे में अभी इतनी ही इंफॉर्मेशन आप जान लीजिए।
तो नेक्स्ट मैं इसके बारे में आपको क्या बताना चाहता हूँ, देखिए drawing power मैं अगेन वो रिपीट कर रहा हूँ drawing power के बारे में, वो वाकई आप लेक्चर लगाएँगे तो उसमें आपको बेहतर क्लियर होगा drawing power क्या होती है। drawing power किसी क्लाइंट का मैक्सिमम राइट है, मैक्सिमम राइट है कि वो कितना लिमिट यूज कर सकता है। अगर किसी क्लाइंट की sanction limit, sanction limit hundred rupees है, पर उसकी जो drawing power है, जो उसकी drawing power है as per his stock statement वो पचास रुपए ही आ, आ रही है, तो वो client whichever is less, whichever is less यही लिमिट मैक्सिमम यूज कर सकता है। Whichever is less can be maximum limit utilization. मतलब वो अपने अकाउंट से, अगर उसकी drawing power पचास है तो वो अपने अकाउंट से पचास रुपए से ज्यादा नहीं निकाल सकता। बट अगर उसकी drawing power, drawing power एक सौ बीस रुपए है तो फिर तो उसकी सैंक्शन लिमिट हंड्रेड रुपीज ही है, तो हंड्रेड और hundred and twenty whichever is less rupees hundred, तो हंड्रेड रुपीज से ज्यादा वो अपने अकाउंट से यूज लिमिट नहीं कर सकता। तो देखिए ये drawing power कंप्यूट की जाती है उसके स्टॉक, डेटर्स और क्रेडिटर्स से, जो कहां पे रिपोर्ट होते हैं मंथली stock statement में। कौन उनको रिपोर्ट करता है? क्लाइंट। अगर उसके स्टॉक डेटर्स और क्रेडिटर्स से जो drawing power निकल के आ रही है वो पचास रुपए निकल के आ रही है, पर क्लाइंट को सत्तर रुपए की यूज जरूरत है यूज करने की, तो वो हो सकता है कि अपनी इन फिगर्स को मैनिपुलेट करके आपको दे दे, इन फिगर्स को गलत प्रेजेंट कर दे आपके साथ, ताकि ये चीज पचास से सत्तर रुपए हो जाए और वो सत्तर रुपए पूरे यूज कर सके, या पचास से सौ रुपए हो जाए और सौ का सौ वो पूरा यूज कर सके। हालांकि एक्चुअल में उसका जो राइट बनता था वो कितना राइट बनता था यूज करने का, पचास रुपए, ठीक है। फिर कल को जब आप stock audit करवाएंगे, stock audit करवाएंगे तो उसमें जब आप चेक करेंगे, स्टॉक ऑडिटर आपको बताएगा कि भाई इसकी तो drawing power पचास रुपए ही बनती थी, पर उसने stock statement में फिगर्स को मैनिपुलेट करके दिया, इसकी वजह से उसने हंड्रेड रुपीज पूरा वेल करके रखा हुआ है। तो आपको ये पता लगेगा कि क्लाइंट का जो अकाउंट है आपका एक्चुअल में पचास रुपए ओवरड्यू है, पचास रुपए से उसने ज्यादा यूज किया हुआ है अपने अकाउंट को जितना उसको यूज करना चाहिए था। तो फिर आप रिकवरी प्रोसीडिंग इनिशिएट करेंगे, क्लाइंट पे पेनल्टी लगाएंगे, ओवरड्यू चार्जेस लगाएंगे, उसकी लिमिट को रोकेंगे और उसको बोलेंगे कि भाई अपने जो drawing power का ऊपर वाला पैसा है वो आप जल्दी से जल्दी हमें जमा कराएं, ठीक है। तो ब्रीफ में drawing power का फॉर्मूला आपके लिए लिख देता हूं। drawing power, ये डिटेल्ड फॉर्मूला नहीं है, डिटेल्ड फॉर्मूला आपको उस वीडियो में मिलेगा drawing power की। तो stock plus debtors minus creditors.
ये आ गई gross drawing power, 75% of gross DP, यानी कि इस अमाउंट का इंटू 75%, तो ये जो अमाउंट आएगी आपके पास ये है आपकी drawing power. जब आप drawing power वाली वीडियो लगाएँगे तो उसमें आप और भी बेहतर डिटेल पाएँगे कि ये 75% का मार्जिन वेरी भी कर सकता है। कई bank इसको 60% अलाउ करते हैं, कई 70% अलाउ करते हैं, कई डेटर्स पे अलग मार्जिन अलाउ करते हैं, स्टॉक पे अलग करते हैं, क्रेडिटर्स पे अलग करते हैं, तो वो डिफरेंट मैटर करता है। तो स्टॉक जो होता है वो हम 180 दिन तक का स्टॉक लेते हैं, 6 महीने से ज़्यादा पुराना, 6 महीने से पुराना स्टॉक नहीं लेंगे। डेटर्स bank अलाउ करता है कि 90 दिन के डेटर्स हैं, 120 दिन के डेटर्स अलाउ करने हैं, 150 डेज के, ये भी उस वीडियो में मैंने क्लियर किया है। Creditors almost always full creditors ही उठाए जाते हैं, इसमें कोई बाइफिकेशन नहीं होती। तो एक जस्ट ब्रीफ फॉर्मूला है drawing power का, ठीक है। अब देखिए major discrepancies that arise from stock audit report. जब आप stock audit report किसी क्लाइंट की स्टडी करेंगे, अब, अब क्या होता है कि अब देखिए, अब एज अ banker मैं, मैं आपको stock audit कैसे करना है ये नहीं सिखा रहा इस वीडियो में कि फिजिकली जाके वेरिफिकेशन कैसे करनी चाहिए। मैं तो ये देख रहा हूँ कि बता रहा हूँ आपको कि आप bank में काम कर रहे हैं, आप चाहे सेल्स प्रोफाइल में हैं चाहे आप क्रेडिट प्रोफाइल में हैं, आपके सामने stock audit report आ गई है क्लाइंट की, आपके ऑडिटर ने जो एम्पैनल्ड ऑडिटर है उसने stock audit report आपको रिप्रेजेंट कर दिया कि भाई मैं stock audit कराया, ये मेरी रिपोर्ट है। अब उस रिपोर्ट को स्टडी कैसे करना है या उस रिपोर्ट में से क्या-क्या आपको पॉइंट्स पिक करने को मिल सकते हैं क्लाइंट के बारे में, क्रिटिकल पॉइंट्स, मैं माइन्यूट पॉइंट्स को डिस्कस भी नहीं करूंगा। जैसे माइन्यूट पॉइंट तो आ जाता है कि क्लाइंट ने bank का स्टॉक गोडाउन के सामने bank का नोटिस, मैं bank का नोटिस नहीं लगाया हुआ कि ये स्टॉक जो है फंडेड बाय एसबीआई है या फंडेड बाय एचडीएफसी bank है, यानी कि bank का नेम बोर्ड नहीं लगाया हुआ। ये डिस्क्रिपेंसी हर एक में होती है और हर एक क्लाइंट ये लगाना नहीं भी लगाता। हालांकि पॉलिसीज प्रोसेसेस ये बोलती हैं कि आप फैक्ट्री के बाहर जहां पे आपका स्टॉक रखा है, ज-, जिससे आपने सीसी लिमिट्स फंड करके खरीदा है, उस स्टॉक के सामने bank का बोर्ड लगाएं कि भाई ये मो-, स्टॉक जो है वो प्लेज्ड है एसबीआई के पास या हाइपोथिकेटेड है, जो भी जिस bank से भी आपने लिया है। ऐसी माइन्यूट डिस्क्रिपेंसीज आती रहती हैं, उनको हम इग्नोर कर देते हैं। मैं जस्ट, अ, मेजर डिस्क्रिपेंसीज की बात करूंगा। अब देखिए, आपको एक पॉइंट को बस माइंड में रखना है कि डिस्क्रिपेंसीज का जो हम कहते हैं ना कि, अ, किस चीज के आ-, इर्द गिर्द चक्कर लगा रही है डिस्क्रिपेंसी, किस चीज के आसपास चक्कर लगा रही है, वो है drawing power के आसपास। कहीं कहीं बस ये ना हो कि क्लाइंट का अधिकार पचास रुपए यूज करने का हो और वो मैनिपुलेट करके उसने डाटा गलत दिया हो और वो अपनी पावर से ज्यादा यूज कर रहा हो। बस इस चीज पे सारी गेम अटकी हुई है और इसी चीज से ही सारी डिस्क्रिपेंसीज अराइज होती हैं, ठीक है। अब देखिए, मैं बताता हूं कि जैसे तीन, तीन फिगर्स हैं अपने पास, स्टॉक, डेटर्स एंड क्रेडिटर्स। तो अगर डेटर्स की फिगर्स को मैं पकड़ के चलूं तो डेटर्स की फिगर्स में आपको क्या-क्या, क्या-क्या चीज आपको दिख सकती है। पहली चीज, अब देखिए drawing power कंप्यूट कैसे होती है। तो आपने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा, स्टॉक में डेटर्स को ऐड कर देंगे, क्रेडिटर्स को लेस कर देंगे और उसका 75% कर देंगे, तो ये आपकी drawing power आ जाएगी। तो दैट मीन्स जितना स्टॉक ज्यादा होगा, जितने डेटर्स ज्यादा होंगे, उतना ही ये ज्यादा आएगा और उतना ही आपका ये ज्यादा आएगा। यानी कि drawing power स्टॉक और डेटर्स की वजह से आपकी प्लस में जाएगी, आपकी बढ़ेगी drawing power, यानी कि ये 50 से 70 हो जाएगा, 80 हो जाएगा और आप ज्यादा पैसा यूज कर पाएंगे। तो रिस्क क्या है? रिस्क है कि क्लाइंट ने, आपके क्लाइंट के जो डेटर्स थे वो थे 100 रुपए के एक्चुअल, पर उसने stock statement में आपको दे दिए 150 रुपए के stock statement में। ये क्यों दे दिए? ताकि यहां पे एक सौ पचास, सौ की जगह 150 रुपए ऐड हो जाए और आपका ये टोटल भी बढ़ जाए और रिजल्टेंट ये फिगर भी बढ़ जाए और आपकी ये पावर भी बढ़ जाए, ताकि वो ज्यादा पैसा यूज कर सके। एक्चुअल में थे वो 100 रुपए के। तो इसको बोलते हैं कि इसने ओवर स्टेट कर दिया फिगर्स को, ओवर कर दिया फिगर्स को, ओवर स्टेट करके दे दिया। तो ओवर स्टेटेड डेटर्स, आपका स्टॉक ऑडिटर आपको ये बता सकता है कि सर मैं stock audit करके आया हूं और मैंने ये पाया है कि जो stock statements में आपको डेटर्स रिपोर्ट हो रहे हैं वो ओवर स्टेटेड है, उनकी फिगर एक्चुअल फिगर से बहुत ज्यादा है। मैंने वेरिफिकेशन की है, मेरे को पता चला कि 100 रुपए के ही डेटर्स हैं, पर उसने आपको stock statement में 150 रुपए के डेटर्स रिपोर्ट किए, करेक्ट। दूसरी बात, अब जो ये डेटर्स होते हैं, अब मान लीजिए 100 रुपए के डेटर्स हैं किसी क्लाइंट के, अब, अब एक कंपनी है ए लिमिटेड, उसकी सिस्टर कंसर्न, उसकी ही ग्रुप कंपनी है, उसी प्रमोटर की एक और फर्म है बी लिमिटेड। अब देखो, देखो मेरी ही दो फर्म्स हैं, मैंने अपनी वाइफ के नाम पे बी लिमिटेड खोल ली, ठीक है। अब ए लिमिटेड बी लिमिटेड को सेल करी जा रहा है, ए लिमिटेड बी लिमिटेड को सेल्स करी जा रहा है और सारे के सारे डेटर्स जो हैं वो बी लिमिटेड का ही स्टैंड कर रहे हैं बुक्स में। तो देखिए अपनी सिस्टर कंसर्न से क्या लेना देना, अपनी ही जो फर्म है, वाइफ की फर्म है, मैंने दिखा दिया कि मैंने अपनी वाइफ की फर्म से 10 लाख रुपए लेने हैं या मैंने अपनी वाइफ की फर्म से ही 1 करोड़ रुपया लेना है, ठीक है। अब तो मैं उसके साथ तो जितनी मर्जी एंट्रियां घुमाई जाऊं, जितनी मर्जी सेल परचेज बुक करी जाऊं, या हो सकता है कि सेल परचेज हुई भी ना हो, मैंने ऐसे ही उसकी एंट्री को दिखा दिया हो कि वहां से पैसा रिकवर करना है, या मैंने ऐसे ही बिल काट दिया हो। तो ग्रुप कंसर्न्स के हमे-, में हमेशा इस चीज का रिस्क रहता है। तो जब भी हम drawing power कंप्यूट करते हैं तो हम क्लाइंट्स को बोलते हैं कि जो आप डेटर्स हमें देंगे stock statement में, ध्यान से सुनिएगा, जो आप हमें डेटर्स देंगे stock statement में drawing power बनाने के लिए, उसमें आपका ग्रुप फर्म का डेटर नहीं होना चाहिए।
ग्रुप फर्म का डेटर कोई भी नहीं होना चाहिए, आपकी ग्रुप फर्म इंक्लूडेड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब क्या होगा कि अब मान लीजिए उसके डेटर्स जो हैं, मान लीजिए उसके डेटर्स जो हैं वो सौ रुपए के हैं, उसमें से ग्रुप फर्म के डेटर्स बीस रुपए के हैं, ठीक है। तो अगर ग्रुप फर्म को वो हटा दे तो उसके डेटर्स कितने के बन जाएँगे, सही वाले अस्सी रुपए के। तो यहाँ पे उसको रिपोर्ट कितने करने चाहिए थे, अस्सी रुपए के। पर जब अस्सी रुपए के रिपोर्ट करेगा तो ये भी कम बनेगी, ये भी कम बनेगी, रिजल्टेंट इसकी पावर भी कम बनेगी। तो वो क्या करता है, वो कह रहा है कि bank को कौन सा पता चलता है, bank ने कौन सा कोई वेरिफिकेशन करवानी है, ये मैं बीस रुपए के जो ग्रुप फर्म के डेटर्स हैं इनको भी ऐड करके इसमें दे देता हूं, तो यहाँ पे सौ रुपए ही पूरा दे देता हूं, bank को कौन सा पता चलेगा कि ग्रुप फर्म के डेटर्स भी इंक्लूडेड है, ठीक है। तो और रिजल्टेंट ये अस्सी की जगह सौ आ जाएगा, ये फिगर भी बढ़ जाएगी, ये भी बढ़ जाएगा और पावर भी बढ़ जाएगी। तो ग्रुप फर्म के डेटर्स इंक्लूडेड हैं, ये आपका स्टॉक ऑडिटर आपको बता सकता है और ये चीज का इंपैक्ट आपको लेना पड़ेगा। ये आपको stock audit report में देखने को मिल सकता है पॉइंट कि क्लाइंट ने ग्रुप फर्म के डेटर्स को इंक्लूड किया हुआ है drawing power में, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट, ये मैंने आपसे ऑलरेडी डिस्कस किया कि जो डेटर्स होते हैं ये bank टू bank वेरी करता है कि bank ने कितना डेटर साइकिल अलाउ किया हुआ है, वो इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री वेरी करता है। वो आप सैंक्शन लेटर में चेक कर लीजिए कि आपने आपने कितना अलाउ किया है। कई बैंक्स अलाउ करते हैं नब्बे दिन के डेटर्स की, पिछले तीन महीने के जो डेटर्स होंगे, तीन महीने से पुराने ज्यादा आपकी जो सेल है उसको हम काउंट नहीं करेंगे। कई चार महीने की, कई पांच महीने की, कई मैक्सिमम छह महीने की, एक सौ अस्सी दिन तक की भी अलाउ करते हैं, ठीक है। तो डेटर्स का आपको देखना है कि डेटर्स कितने पीरियड तक के अलाउड है, करेक्ट। तो उसके हिसाब से आपको चलना है। तो क्या होगा, क्या होगा कि मान लीजिए आपके वही सेम एग्जांपल कि मान लीजिए आपके सौ रुपए के टोटल डेटर्स हैं और उसमें से अप टू जो नब्बे दिन पुराने जो डेटर्स हैं, अप टू जो नेक्स्ट नाइंटी डेज वाले डेटर्स हैं वो अस्सी रुपए के ही हैं, बाकी जो बीस रुपए के हैं वो more than ninety days, more than ninety days हैं। नाइंटी डेज एक स्टैंडर्ड पीरियड रहता है, कई बार वन ट्वेंटी भी अलाउ होता है, वन फिफ्टी भी, वन एट्टी भी अलाउ होता है, ठीक है। तो मैं नाइंटी की एग्जांपल लेके चल रहा हूं। तो बाकी जो ट्वेंटी है वो मोर देन नाइंटी डेज है। तो मतलब इसको हम बोलते हैं कि डेटर्स की एजिंग करना, डेटर्स की एजिंग करना, डेटर्स की एज निकालना, उम्र निकालना डेटर्स की, कि नब्बे दिन तक की उम्र के डेटर्स कितने हैं और नब्बे दिन से पुरानी उम्र वाले डेटर्स कितने हैं, इसको debtor ageing, एजिंग बोलते हैं, ठीक है। अब debtor ageing आपके लिए जरूरी हो गई क्योंकि आपने तो नब्बे दिन तक के डेटर्स के ऊपर ही उसको पावर देनी है ड्राइंग करने की, पैसा निकालने की, ठीक है। पर अगर वो नब्बे दिन के रिपोर्ट करेगा तो यहाँ पे उसको कितना रिपोर्ट करना पड़ेगा, अस्सी रुपए एक्यूरेट वाला, तो फिर उसकी ये पावर कम हो जाएगी, drawing power कम हो जाएगी। पर क्लाइंट अगर मैनिपुलेटिव हुआ तो वो क्या करेगा कि अस्सी रुपए की जगह हंड्रेड रुपीज रिपोर्ट करेगा। वो सोचेगा कि bank ने कौन सा वेरीफाई करना है कि मैंने एजिंग वाले डेटर्स भी इसमें रिपोर्ट कर रखे हैं, वो सारे के सारे debtors लेस देन नाइंटी डेज में डाल के आपको रिपोर्ट कर देगा ताकि ज्यादा पावर ले सके। तो जब ऑडिटर वेरिफिकेशन करेगा, ऑडिटर वहां पे जाके कस्टमर की साइट पे एजिंग कैलकुलेट करेगा।
उम्र कैलकुलेट करेगा खुद कस्टमर के डाटा से, ठीक है। कैलकुलेट करके वो जब निकाल देगा कि लेस देन 90 डेज कितने हैं, मोर देन 90 डेज कितने हैं, तो वो अपने वो ऑडिट रिपोर्ट में उनको मेंशन करेगा और आपको हाईलाइट करेगा कि सर आपका जो कस्टमर है वो आपको एजिंग इनकरेक्ट दे रहा है या आपको एजिंग बना के ही नहीं दे रहा, वो उसकी वजह से आपकी जो drawing power आ रही है वो drawing power आपसे ज्यादा अवेल कर रहा है, करेक्ट। ये चीज आपको क्लियर हो गई। Third, fourth, advance from customer treatment. अब देखिए, अब डेटर्स क्या होता है, जिनसे मैंने पैसे लेने हैं, ठीक है, जिनसे मैंने पैसे लेने हैं, तो वो तो मेरे यहाँ पे ऐड हो जाते हैं क्योंकि मैंने उनसे पैसा लेना है, मैंने उन मेरी मेरी एसेट है वो। कई कस्टमर ऐसे होते हैं जो मेरे को एडवांस पैसा भेज देते हैं, एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स आ जाता है, तो वो जो एडवांस फ्रॉम कस्टमर आ गया वो मेरी drawing power में से लेस होता है, वो मेरी drawing power में से लेस होता है क्योंकि वो मेरे को पैसा कस्टमर्स ने पहले ही एडवांस में भेज दिया, तो उसके लिए तो मेरे पास उतना पैसा तो मेरे को एक्स्ट्रा मिल ही गया ना अपना बिजनेस में यूज करने के लिए, तो फिर मेरे को तो इतनी लिमिट यूज करने की जरूरत ही नहीं है। तो जो एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स होता है वो यहाँ पे लेस होता है, एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स, ठीक है, वो यहाँ पे डिडक्ट होता है लाइक क्रेडिटर्स, ठीक है। तो अगर क्लाइंट आपको stock statement में एडवांस फ्रॉम कस्टमर रिपोर्ट करेगा तो उसका इंपैक्ट क्या होगा, आपकी जो drawing power है वो कम हो जाएगी क्योंकि ये माइनस में आ जाता है, तो उसकी ये पावर कम हो जाएगी, तो पर वो ज्यादा पैसा अवेल करना चाहता है, तो वो एडवांस फ्रॉम कस्टमर की फिगर को आपको रिपोर्ट ही नहीं करेगा, आपको बताएगा ही नहीं कि एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स हमारे पास कुछ आए हुए हैं। पर जब stock auditor verification करने जाएगा तो वो वहां पे ढूंढेगा कि कोई एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स कोई आ रहे हैं तो वो आपको रिपोर्ट करेगा कि सर कि जो क्लाइंट है उसने मान लीजिए 10 लाख रुपए का एडवांस फ्रॉम कस्टमर भी लिया था, वो उसकी बुक्स में आ भी रहा है, पर उसने उसका इंपैक्ट stock statement में नहीं दिखाया और उसकी वजह से वो drawing power ज्यादा अवेल कर रहा है, ठीक है। अब सारी बातें छोड़ दीजिए, अब मान लीजिए ये सारी डिस्क्रिपेंसीज आपके सामने आ गई। अब हम अभी बाकी और किसी डिस्क्रिपेंसी की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि आपने एक stock audit report को देखा, पढ़ा एज अ क्रेडिट मैनेजर या एज अ सेल्स गाय, तो आपने देखा कि ये सारी डिस्क्रिपेंसीज हैं, अब क्या, what is the next step, अब क्या करें, डिस्क्रिपेंसीज तो आ गई, ठीक है, अब आगे क्या। तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो आप उसकी करेक्ट drawing power देखिए, करेक्ट drawing power कैलकुलेट कीजिए, ठीक है। सर करेक्ट drawing power कैसे, ये सारी चीजें का इंपैक्ट हटा के, ये सारी चीजों का इंपैक्ट हटा के चेक कीजिए कि उसकी drawing power, actual drawing power कितनी आ रही है, ठीक है, वर्सेस देखिए कि drawing power सिस्टम में कितनी है। आपके सिस्टम में तो उसकी stock statement के हिसाब से सेट होगी, ठीक है। अब मान लीजिए क्लाइंट की लिमिट है हंड्रेड रुपीज की सैंक्शन, सैंक्शन लिमिट।
सैंक्शन लिमिट हंड्रेड रुपीज की है और जो आपकी drawing power निकल के आई है, जो आपकी drawing power निकल के आई है, एक्चुअल drawing power जो निकल के आई है वो एट्टी रुपीज है, प्लस जो सिस्टम में निकल के आई थी वो हंड्रेड रुपीज ही निकल के आई थी। ये सारा इंपैक्ट हटाने के बाद आपकी एक्चुअल drawing power अस्सी रुपए आई है। तो उसके बाद आप चेक कीजिए कि लिमिट यूटिलाइजेशन कितनी है, कितना पैसा उसने यूज किया हुआ है, ठीक है। अगर तो उसने पैसा जैसे एट्टी और लेस, अस्सी और उससे कम ही यूज किया हुआ है पैसा, तो फिर आप क्या कीजिए, जस्ट अपने सिस्टम को इंस्ट्रक्शन दीजिए कि इसकी drawing power हंड्रेड से एट्टी कर दो, आपके लिए कोई चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। आप बोलेंगे कस्टमर को और साथ में कस्टमर को एक ईमेल डाल दीजिए, ईमेल डाल दीजिए या एक उसको नोटिस भेजिए कस्टमर को फॉर्मल कि ये आपकी stock statements में, stock स्टेटमेंट में ये ये आपकी डिस्क्रिपेंसीज आई हैं, ये ये आपकी डिस्क्रिपेंसीज आई हैं, तो आपको एक वार्निंग, वार्निंग टाइप, मतलब ऐसे हार्ड वार्निंग भी नहीं, एक वार्निंग टाइप लेटर होना चाहिए, वर्डिंग उसकी इस तरह से डिजाइन होनी चाहिए कि कस्टमर को पता चले कि bank मेरे को कुछ कह रहा है ठीक करने को, तो उसको एक लेटर या ईमेल इस तरह से ड्रॉप कीजिए कि ये डिस्क्रिपेंसीज आई हैं, तो मेक श्योर दैट कि ये चीज कभी फ्यूचर में दोबारा रिपीट ना हो, ठीक है। और ये चीज आपको उसको मेल पे डॉक्यूमेंट करनी है या नोटिस उनको भेजना है इस चीज का, ठीक है। ये कब होगा, अगर आपका एट्टी रुपीज या और उससे ज्यादा उसके विद इन ही यूटिलाइजेशन है। इसमें बस ये होता था कि अगर आपकी मतलब डिस्क्रिपेंसीज हैं, डीपी अस्सी बनती है पर होनी अस्सी बनती है पर उसने बनाई हुई है सौ रुपए की, तो कल को क्लाइंट नब्बे भी यूज कर सकता था, बट उसने बाई चांस अस्सी और उससे लेस ही यूज किया हुआ है, ठीक है, stock audit की डेट पे भी और एज ऑन डेट पे भी, ठीक है। तो इस सिनेरियो में आप उसको एक सेंसिटाइजेशन ईमेल भेजिए या नोटिस भेजिए और उसकी drawing power सिस्टम में अस्सी रुपए ही कर दीजिए, ठीक है, ये सौ से घटा के अस्सी कर दीजिए, ठीक है। अब दूसरा सिनेरियो कि उसकी लिमिट यूटिलाइजेशन नब्बे रुपए है, उसकी लिमिट यूटिलाइजेशन नब्बे रुपए है या सौ रुपए है, ओवर यूटिलाइज्ड लिमिट इससे, तो फिर क्या करेंगे आप, फिर, फिर क्या करेंगे, ये नोटिस तो जाना ही जाना है, साथ में इसमें ऐड कीजिए कि सर आपकी जो लिमिट है वो आपने ज्यादा यूज की हुई है और आपकी जो drawing power बनती है वो अस्सी रुपए ही बनती है, तो हम आपकी सिस्टम में drawing power अस्सी रुपए ही कर रहे हैं और जितना आपने अस्सी रुपए से ज्यादा यूज किया हुआ है कृपया करके within, within a period of seven days या जो भी आपने टाइम देना है, seven days, ten days, fifteen days, उसको डिपॉजिट करवाएँ, एक्सेस अमाउंट को आप डिपॉजिट करवाएँ, ठीक है। तो अगर आप नहीं डिपॉजिट कराएँगे तो आपके ऊपर ओवरड्यू चार्जेस लगेंगे, ओवरड्यू चार्जेस, पीनल चार्जेस।
जो भी हैं वो आपके ऊपर लगाए जाएंगे। ठीक है, तो कई बार सिनेरियो आपके सामने ये भी आएगा कि मान लीजिए कि अब ये drawing power उसकी बनती थी बीस रुपए एक्चुअल की, और उसने अवेल किया हुआ है सौ रुपए, सौ रुपए यूज किया हुआ है और अस्सी रुपए का गैप है इधर। कई बार ये गैप लाखों करोड़ों रुपए में भी होता है, और आप क्लाइंट को बोलेंगे कि हफ्ते में जमा कराओ, दस दिन में जमा कराओ, वो तो उसके तो कपड़े फट जाएंगे। वो तो बोलेगा कि सर मेरे से गलती हो गई, मेरे को माफ कर दो, मैं क्या करूं अभी, मैं तो फंस गया हूं, मेरे पास तो पैसे है ही नहीं, मैं क्या करूं। तो फिर इस सिनेरियो में आपको क्लाइंट के बिजनेस की एक्चुअल पोजीशन का एहसास होगा कि कितना डेलिक्वेंट क्लाइंट था या कितना खराब क्लाइंट था। बट अगर देखिए, हमें किसी क्लाइंट को non performing asset convert convert करने का शौक नहीं है, सब स्टैंडर्ड कन्वर्ट करना। देखिए, एक क्लाइंट अगर जिंदगी में सब स्टैंडर्ड रिपोर्ट हो गया, एनपीए रिपोर्ट हो गया, तो वो दोबारा उसको लोन मिलना, उसको जिंदगी चला पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो हमें बहुत वाइडर सेंस में इस चीज़ को सोचना पड़ता है कि क्लाइंट को इतनी जल्दी हम कोई सब स्टैंडर्ड का धब्बा उसके माथे पे ना चिपका दें। ठीक है, अगर कोई क्लाइंट जेन्युइन है, जेन्युइन तो चलो ठीक है, उसने गलत, उसने गलती कर दी, गलती तो इंसानों से होती होती है, उसने गलती कर दी, पर अब क्या, अब उसको गुस्से में हम एनपीए कर दें, सब स्टैंडर्ड कर दें, जबकि उसका बिजनेस चल रहा है, काम वो कर रहा है, वो कह रहा है, वो जस्ट आपसे इतनी बात कर रहा है कि सर मैं seven days, ten days, fifteen days में आपको रीपे नहीं कर सकता, आप कृपया करके मेरे को मोर टाइम अलाउ कीजिए थोड़ा सा पे करने का, या मेरे को कुछ और स्ट्रक्चर में पैसा दीजिए। तो फिर आप उसको रीस्ट्रक्चरिंग की शेप में भी जा सकते हैं, रीस्ट्रक्चरिंग की शेप में भी जा सकते हैं कि जो उसका एक्सेस पैसा है, जो उसने अस्सी रुपए फालतू यूज किया हुआ है, आप बोलिए कि सर अस्सी रुपए का जो पैसा आपने एक्सेस यूज किया है, इसको हम पांच साल का टर्म लोन बना देते हैं, इसको हम पांच साल का टर्म लोन बना देते हैं कि आप अस्सी रुपए को पांच साल की किश्तों में चुका देना, पर ये एक रीस्ट्रक्चरिंग हो जाती है लोन की। ठीक है, तो इसमें आपको प्रोविजनिंग भी bank को हायर करनी पड़ती है, प्लस क्लाइंट के सिबिल में भी रिपोर्ट हो जाती है। बट एटलीस्ट रीस्ट्रक्चरिंग ये सिग्निफाई करता है कि क्लाइंट एक्चुअल में पैसा तो देने को तैयार था, तो तभी bank ने रीस्ट्रक्चर किया। Sub standard is all together a different thing than restructuring. ठीक है, तो रीस्ट्रक्चरिंग आप कर सकते हैं क्लाइंट से, ठीक है, या क्लाइंट को थोड़ा सा और टाइमलाइन अलाउ कर सकते हैं पे ऑफ करने का, कि क्लाइंट आगे चल के थोड़ा सा और पे टाइम पे पे ऑफ कर दे, या उसको अगर आप, अगर देखिए रीस्ट्रक्चरिंग कब होती है, अगर आप उसको बारह महीने से ज्यादा का टाइम देंगे पे करने का, अगर आप विद इन ट्वेल्व मंथ्स उसको नॉक ऑफ करने को बोलेंगे, आप मान लीजिए बोलते हैं कि अस्सी रुपए है, इसको बारह महीने की किश्तों में कन्वर्ट कर देते हैं हम, अस्सी डिवाइड बाय ट्वेल्व, तो इतने बारह महीने में आप पे कर दीजिए, तो आपकी सीसी लिमिट भी बारह महीने की होती है, तो आपने अस्सी रुपए को भी पे करने का बारह महीने का टाइम दे दिया, तो that is a not a restructuring case.
तो उसके, उससे माथे पे रिस्ट्रक्चरिंग का धब्बा भी नहीं लगेगा और उसको अस्सी रुपए पे करने का बारह महीने का टाइम भी मिल जाएगा। बट ऑफकोर्स आपके माइंड में क्लाइंट की इमेज एक नेगेटिव हो जाएगी, that is a separate point. But एक क्लाइंट को सब स्टैंडर्ड करने से पहले हमें एवरी अपॉर्चुनिटी एक्सप्लोर करनी चाहिए कि हम किस तरीके से उस चीज को ठीक कर सकते हैं, किस तरीके से उसको बचा सकते हैं, अगर वो जेन्युइनली ठीक है क्लाइंट, ठीक है। तो अगर उसका बिजनेस ही ठप है, काम ही नहीं करना चाहता, या आपको आके रो मारता है कि जी आपका बंदा गलत है, मैं तो ऐसे ही करूंगा जी, आप क्या कर लोगे मेरा जी, ठीक है, कोई है ही नहीं रिमोर्स उसके अंदर, तो फिर तो कोई ऑप्शन बचती नहीं है। फिर तो आप उसको नोटिस पे नोटिस भेजिए कि सर आप अस्सी रुपये जमा कराइए, अस्सी रुपये जमा कराइए, ओवर ड्यू पीनल चार्जेस लगाइए, ठीक है, उसका डीपीडीज रिपोर्ट कीजिए सिबिल में, अकाउंट को ओवर ड्यू में चलाइए, उसको पैसा ड्रॉ डाउन करने से रोकिए, ठीक है, रिकवरी प्रोसीडिंग इनिशिएट कीजिए काइंड ऑफ। फिर तो कलेक्शन वाली काम बात आ गई ना, क्योंकि फिर तो देखिए इतना stock audit क्रिटिकल हो जाता है अगर ऐसी डिस्क्रिपेंसी इतनी मेजर वाली आ जाए आपके केस में, ठीक है। तो ये सारे सिनेरियोज आप अपना सकते हैं अपने stock audit में चेक करने के बाद। ये तो था डेटर्स का। अब अगर क्रेडिटर्स की बात करें, देखिए क्रेडिटर्स में ये वाली कोई कहानी नहीं होती ग्रुप फर्म के क्रेडिटर्स वाली। क्रेडिटर्स हमारे चाहे ग्रुप फर्म से हों चाहे कहीं से भी हों, सारे ही लेने होते हैं हमने, सारे ही काउंट करने होते हैं, उसमें कोई एजिंग वाला फंडा नहीं होता क्रेडिटर्स में। तो क्रेडिटर्स में क्या डर रहेगा क्लाइंट को, क्रेडिटर्स देखिए माइनस होते हैं, तो अगर सौ रुपए के क्रेडिटर्स माइनस हो रहे हैं तो क्लाइंट सोचेगा कि अगर सौ रुपए मेरा यहां से माइनस हो रहा है और उसकी वजह से drawing power गिर रही है, तो क्यों ना मैं सिर्फ अस्सी रुपए ही माइनस कराऊं, सत्तर रुपए ही माइनस कराऊं, तो वो बिल्कुल उल्टा, तो वो अंडरस्टेट करके देगा आपको क्रेडिटर्स, अंडरस्टेट करके देगा, आप चाहे उसको जिस मर्जी तरह से सोच लीजिए, अंडरस्टेटेड क्रेडिटर्स। तो स्टॉक ऑडिटर आपको ये बता सकता है कि सर आप जो, जो आपका क्लाइंट है वो आपको क्रेडिटर्स कम रिपोर्ट कर रहा है और उसकी वजह से वो drawing power ज्यादा अवेल कर रहा है, ठीक है। तो अगेन अगर ज्यादा drawing power आ गई तो फिर आपके पास एक्शन प्लान क्या है? एक्शन प्लान यही है, in each and every circumstance action plan यही है, इसके अलावा आप और कुछ नहीं कर सकते। आप बेस्ट से बेस्ट सोल्यूशन जो ढूंढ सकते हैं इन्हीं में ही है। अगर सारा कुछ करने के बाद भी कोई सोल्यूशन नहीं बचता तो फिर तो वो वही है कि ओवरड्यू में चला जाएगा, अल्टीमेटली 90 डेज के बाद वो सबस्टैंडर्ड हो जाएगा अकाउंट, ठीक है। अंडरस्टेटेड क्रेडिटर्स, ये पॉइंट भी कई बार स्टॉक ऑडिटर रिपोर्ट करते हैं। New working capital loan facility, आपका क्लाइंट, आपका क्लाइंट आपसे सीसी लिमिट हंड्रेड रुपीज की अवेल करके बैठा हुआ है, पता लगा कि एक साल से आपको stock statement दे रहा है, पता लगा दो महीने पहले ही, दो महीने पहले ही उसने पचास लाख रुपए की कोई चैनल फाइनेंस या इन्वेंट्री फंडिंग लिमिट ले ली और आपको बताया ही नहीं। चैनल फाइनेंस या इन्वेंट्री फंडिंग लिमिट ले ली दो महीने पहले, ठीक है। तो इस लिमिट का पर्पस क्या होता है, पचास लाख की लिमिट का, इसका पर्पस होता है स्टॉक को खरीदना, या इसने कोई सेल्स बिल डिस्काउंटिंग फैसिलिटी ले ली, सेल बिल डिस्काउंटिंग, ठीक है, जिससे उसको डेटर्स फाइनेंस हो जाते हैं, ठीक है। तो उसका पर्पस क्या होता है, डेटर्स को फंड करना। तो ऐसी फैसिलिटी लेने के बाद जो ये स्टॉक डेटर्स और क्रेडिटर्स हैं, ये आपकी हंड्रेड रुपीज की लिमिट के अलावा इन लिमिटों ने भी फंड किए हैं। आप समझ रहे हैं इस बात को? आपने, आपका जो सौ रुपया है, इसने तो स्टॉक डेटर और क्रेडिटर्स को फंड किया ही किया है, प्लस जो ये पैसा इन्होंने और लिया है इन्वेंट्री का या स्टॉक को या क्रेडिटर्स को पे करने के लिए दूसरे बैंकों से या आपके ही अदर डिपार्टमेंट से, आपके बैंक के ही, ये भी उसके स्टॉक डेटर्स और क्रेडिटर्स को फंड कर रहे हैं। तो ये तो डबल फंडिंग हो गई। तो drawing power आपको हंड्रेड रुपीज के हिसाब से नहीं, इन लिमिटों के हिसाब से देखनी चाहिए, ठीक है, या इन लिमिटों का पैसा उसमें से drawing power से एक्सक्लूड कर देना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने अपने drawing power वाले लेक्चर में पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है। तो ये stockauditor आपको रिपोर्ट कर सकता है कि भाई उसकी ये फैसिलिटी भी चल रही है जो हमें वहां पे नोटिस में आई है, जो आपको रिपोर्टेड नहीं है आपके बैंक को, करेक्ट। और लास्ट जो पॉइंट आता है वेरी इंपॉर्टेंट, स्टॉक का, ओवर स्टेटेड स्टॉक। अगेन जैसे डेटर्स, क्योंकि स्टॉक drawing power में ऐड होता है तो स्टॉक आपको ज्यादा रिपोर्ट कर सकता है। वो stockauditor बताएगा कि मोर देन 180 डेज, छह महीने से ज्यादा पुराना स्टॉक तो नहीं कहीं रिपोर्ट कर दिया drawing power में। जैसे डेटर की एजिंग होती है कि नब-, ये होती है स्टॉक की एजिंग, स्टॉक की उम्र निकालना कि 180 दिन से पुराना ज्यादा स्टॉक तो नहीं रिपोर्ट कर दिया, ठीक है, वो भी drawing power में काउंट नहीं होता। प्लस stockauditor आपको बताएगा कि फिजिकल स्टॉक वहां पे पड़ा था नहीं पड़ा था, या कोई थर्ड पार्टी की प्रेमिसेस में तो नहीं पड़ा था, क्लाइंट की प्रेमिसेस में इतना स्टॉक था ही नहीं, हमने कैलकुलेट किया कि क्लाइंट का स्टॉक 10 करोड़ का बन रहा है बट प्रेमिसेस में तो हमें स्टॉक कहीं नजर ही नहीं आया, ठीक है। या फिजिकल स्टॉक की हालत, मान लीजिए आयरन एंड स्टील है तो रस्टेड स्टॉक था, उस पर जंग लगा हुआ था स्टॉक पे, या स्टॉक मूविंग ही नहीं था, धूल मिट्टी चढ़ी हुई थी, मतलब पुराना स्टॉक लग रहा था, कबाड़ लग रहा था सारा। तो फिजिकल स्टॉक लोकेशन कहाँ कहाँ लोकेटेड है स्टॉक, आपको कहीं ये तो नहीं है कि स्टॉक किसी जगह पे लोकेटेड है और उसका एड्रेस वो आपको ऑडिटर बताएगा या उसका साइट विजिट ना उसने कराया हो, किस हालत में है स्टॉक, क्या इन्वेंट्री की हालत है, पैकेजिंग उसकी सही है कि नहीं है, उसकी जो मेंटेनेंस है वो सही है या नहीं है, जो आस, जो फैक्ट्री की मेंटेनेंस है वो सही है या नहीं है। तो ये सब सारी चीजें stockauditor आपको अपनी रिपोर्ट में बता के देगा, करेक्ट। तो ये एक stock audit का, अ, फॉर्मेट, अ, मतलब डिस्कशन है। तो उसके बाद मैं एक stock audit report आपको दिखा देता हूं कि कैसी दिखती है stock audit report. एक सैंपल रिपोर्ट है जस्ट, इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स होते हैं। अब देखिए जैसे एक stock audit report है ये, नेम ऑफ द डायरेक्टर्स, कौन है party, conducted on behalf of, कौन से बैंक के बिहाफ पे कंडक्ट की है, ऑडिटर का नाम क्या है, डेट ऑफ विजिट कि हमने प्लांट कौन सी डेट को विजिट किया, बैंकिंग अरेंजमेंट उसका क्या है, banking arrangement means sole banking है, यानी कि आपके पास ही सारी लिमिटें चल रही हैं, मल्टीपल बैंकिंग है यानी कि चार पांच बैंकों के पास, दो तीन बैंकों के पास, एक, एक या एक से, एक से ज्यादा बैंकों के पास लिमिटें चल रही हैं, या कंजोर्शियम फाइनेंस है, कंजोर्शियम अरेंजमेंट में लिमिट चल रही हैं, इसके बारे में मैं एक अलग लेक्चर बनाऊंगा, ठीक है। तो अगर कंजोर्शियम है तो लीड बैंकर कौन है, तो लीड bank कौन है सबसे, मतलब कंसोर्शियम में एक लीड bank होता है जो सारे बैंक्स को, अ, मतलब काइंड ऑफ, अ, चेयरमैन लगा लीजिए, ठीक है। तो लीड bank कौन है अगर कंसोर्शियम है तो। Stock receivables, stock oblique receivable, receivable means debtors को कौन सी वेरीफाई, कौन सी डेट को हमने वेरीफाई किया है, 23/2/2015 की वेरिफिकेशन है जी। उसके बाद वो क्या बताना चाह रहा है, Position of the account as on the date of inspection. जब हमने इंस्पेक्शन की तो उस दिन की क्या पोजीशन थी, आपका bank है, आपका ये अकाउंट नंबर है और उस दिन ये बैलेंस था उसका अकाउंट में और इतनी सैंक्शन लिमिट है। बैलेंस का मतलब ये यूटिलाइजेशन है। जैसे यहाँ पे मैं एग्जांपल आपको दे रहा था कि यूटिलाइजेशन कितनी है, तो वो आपको stock auditor बताना चाह रहा है कि जी इतनी यूटिलाइजेशन थी जिस दिन मैं वेरिफिकेशन करके आया। उसके बाद आगे चलते हैं, कह रहा है कि नॉन फंड बेस्ड फैसिलिटी कोई भी नहीं चल रही, अगर चल रही हो तो वो बता देगा, ठीक है। अगर यहाँ पे मल्टीपल बैंक्स हों जिन्होंने फंड किया है क्लाइंट को, मल्टीपल बैंक्स हों तो क्लाइंट यहाँ पे हर एक bank का डालेगा डिटेल, अ, ऑडिटर सॉरी। उसके बाद ब्रीफ कमेंट्स ऑन स्टॉक, कहता स्टॉक के ऊपर कमेंट बता रहा है कि स्टॉक की बाइफर्केशन क्या है, रॉ मटेरियल का कितना है, फिनिश का कितना है, स्टोर स्पेयर्स का अदर का कितना है, कितने कितने करोड़ का है, क्या क्या परसेंटेज है टोटल, अ, इन्वेंट्री का, ये उसके बारे में ब्रीफ कमेंट अपने बता रहा है, जस्ट बाइफर्केशन। ये देखिए कंडीशंस ऑफ स्टॉक, स्टॉक की हालत क्या है। रॉ मटेरियल इज, कहता है कि टोटल स्टॉक का इतने परसेंट रॉ मटेरियल है, raw material mustard oil, sunflower oil properly stocked in tanks situated effect, कहता है प्रॉपरली स्टोर किया गया है। From here oil is taken for filter process to remove the unwanted particles from the oil. Process बता रहा है कि इस फैक्ट्री में रॉ मटेरियल लोकेटेड है, प्रॉपरली स्टोर्ड है टैंक्स में। देखिए ये वर्ड्स इंपॉर्टेंट है, देखिए प्रॉपरली स्टोर्ड है टैंक्स में, ठीक है, तो मतलब मेंटेनेंस ठीक है। उसके बाद प्रोसेस के लिए लेके जाया, जाया जाता है, तो finally it is transfer to packing department, जहां पे उसको पैक किया जाता है, ब्रांडिंग की जाती है, ठीक है। All stock of raw material, finished products and packing material is properly stored at factory site. Overall condition of the stock is found satisfactory. Age of stock, कहता कोई भी स्टॉक 90 दिन से पुराना नहीं है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे सिनेरियो में हमने देखा था कि स्टॉक जो है 180 दिन से पुराना नहीं होना चाहिए, तो उसने लिख दिया कि 90 दिन से ही पुराना कोई स्टॉक नहीं है, 180 दिन, दिन की तो बात ही छोड़िए, 90 दिन से पुराना है ही नहीं। वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक कहता मैंने कैसे की है, मार्केट वैल्यू और कॉस्ट विच एवर इज लेस, वो तो हमारा स्टैंडर्ड नॉर्म है। Rejected stock if any nil, कहता कोई भी स्टॉक ऐसा मेरे को नहीं लगा जो खराब हो चुका है, जो रिजेक्टेड है। ये देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंश्योरेंस कवरेज, कि जो स्टॉक वहां पे पड़ा है या जो बिल्डिंग प्लांट मशीनरी है उसकी इंश्योरेंस उसने प्रॉपरली करा रखी है क्लाइंट ने या नहीं करा रखी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। अगर यहाँ पे अंडर इंश्योर्ड हो तो आप क्लाइंट को गाइड कीजिए, आप बोलिए उनको कि सर आपका 1 करोड़ का स्टॉक है, आपने 50 लाख का इंश्योरेंस करवा रखा है, कल को कोई फैक्ट्री का लॉस हो गया, फायर लग गई, तो फिर आपका तो इतना नुकसान हो जाएगा, तो आप, आप बिजनेस कैसे चलाएंगे, इतना नुकसान झेल कैसे पाएंगे, ठीक है। तो इंश्योरेंस कवरेज के बारे में बता रहा है कि एडुकेटली इंश्योर्ड है।
रिसीवेबल्स, एज ऑफ रिसीवेबल्स, तो वो बता रहा है कि एज ऑन तेईस दो दो हज़ार पंद्रह उनकी एजिंग क्या है, वही जो उम्र निकाल ली, ये उम्र निकाल के बताएगा कि नब्बे दिन, लेस देन नब्बे दिन। डिस्प्यूटेड रिसीवेबल, कहता कोई पार्टी ऐसी है जिसके साथ कोई डिस्प्यूट चल रहा हो, किसी के साथ कोई झगड़ा चल रहा हो, जिससे पैसे की रिकवरी ना होनी हो, ठीक है। अब इसका क्या रेलिवेंस है? अब मैं कहता हूं कि डेटर्स की उम्र नब्बे दिन के भीतर भीतर होनी चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए आज तेईस दो दो हज़ार पंद्रह है जो हमारी रिपोर्ट की डेट है, तो इसने तेईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को नीरव मोदी को सेल की थी, नीरव मोदी को माल बेचा था सौ रुपए का, ठीक है जी। अब दो हज़ार पंद्रह को आप भूल जाइए, मान लीजिए दो हज़ार बाईस है, ठीक है। तो तेईस, एक महीने पहले इसने नीरव मोदी को सौ रुपए का माल बेचा था, तो एक महीना पहले यानी कि तीस दिन पहले, तो ये तो नब्बे दिन के भीतर भीतर ही आ गया सौ रुपया। तो आप बोलेंगे कि इसके ऊपर drawing power बन जाएगी क्योंकि ये तो नब्बे दिन के बीच बीच में ही हमने बेचा है। पर आप नीरव मोदी से क्या सौ रुपए रिकवर होंगे? भाई वो तो पहले ही भागा हुआ क्लाइंट है, पहले ही डिस्प्यूटेड लाइबिलिटी है, डिस्प्यूटेड एसेट है ये, तो वो चाहे फिर नब्बे दिन के भीतर ही क्यों ना हो, तो पर उसको drawing power में तो नहीं लेंगे ना, क्योंकि वो तो पहले ही अंडर डिस्कनेक्टेड डिस्प्यूटेड है रिसीवेबल, तो उसको तो drawing power में लेना ही नहीं चाहिए। तो ऐसा कोई होगा तो वो बता देगा ऑडिटर आपको। डाउटफुल डेट्स, कोई ऐसे इसी तरह से कोई डाउटफुल डेट्स हैं या नहीं है। उसके बाद आ गया क्रेडिटर्स के बारे में कि उसने क्रेडिटर्स को वेरीफाई किया है, पार्टी ने ऐसे लिस्ट सबमिट की थी, उसको वेरिफिकेशन किया है, ठीक है। अदर एरिया, एरिया कवर्ड, जैसे कोई टर्नओवर अकाउंट में चर्निंग वगैरह प्रॉपर हो रही है कि नहीं हो रही, वो कह रहा है वो सेटिस्फैक्टरी है। फिर उसके बाद फिर से वो, अम, अगर मल्टीपल बैंक्स के अकाउंट होंगे तो उनकी सबकी डिटेल बताएगा कि, अ, क्या-क्या उनकी लिमिट्स चल रही हैं, क्या-क्या उनकी यूटिलाइजेशन है, इनके सारे में बताएगा। उसके बाद सिक्योरिटी डिटेल्स बताएगा कि कौन-कौन से लोन के ऊपर, मतलब अगर मल्टीपल बैंक्स हैं तो किन किन का किस किस एसेट के ऊपर चार्ज है, किस किस स्टॉक के ऊपर चार्ज है, तो वो सारा इस चीज़ के ऊपर रिपोर्ट करेगा। कौन कौन गारंटर्स हैं, क्या क्या प्रॉपर्टी दी हुई है, कौन कौन सा स्टॉक किसके पास मॉर्गेज्ड है, लीन मार्क्ड है, ठीक है। System of maintenance of stock and stock record की कंप्यूटराइज्ड सॉफ्टवेयर है या नहीं है वहाँ पे, या मैनुअल रिकॉर्ड कर रहा है वो वहाँ पे, जस्ट एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए। अब देखिए बैंक का नेम प्लेट, ये यूजली डिस्क्रिपेंसी मैंने देखा आती आती है कि बैंक का नेम प्लेट लगा नहीं हुआ फैक्ट्री के बाहर, ठीक है। तो इतना कोई ज्यादा मैटर नहीं है, ठीक है। क्लाइंट को आप सेंसिटाइज कर दीजिए कि नेम प्लेट लगा लीजिए for a sake of compliance matter, but कोई लगाता नहीं है, मैंने जितना मैंने देखा है आज तक बहुत कम लोग लगाते हैं, ठीक है। बेसिस ऑफ वैल्यूएशन, अब कह रहे हैं कि we have carried out physical verification of stock lying at factory. हमने कह रहे हैं कि फिजिकल वेरिफिकेशन भी की है स्टॉक की। All the stock is properly stored in the factory, we have taken the stock as per stock register and tally the stock with the physical register. हमने जो इन्वेंट्री रजिस्टर से देखा कि सौ रुपए का स्टॉक पड़ा है, तो वहां पे फिजिकली जाके सैंपल बेस पे वेरीफाई करने का भी प्रयास किया कि वहां पे कितना स्टॉक पड़ा है, ठीक है। तो हमारे व्यू में कि जो रिजल्ट है वो एक्सेप्टेबल है, तो बड़ी पॉजिटिव बात की है।
Stock location and upkeep of जो गोडाउन है उनकी अपकीप, उनकी सिचुएशन कैसी है, वो ठीक है, ठीक है, प्रॉपरली डिविजिबल है, प्रॉपरली मेंटेन्ड है, ठीक है, वो सारी उन्होंने चीज़ें लिखी हुई कि रीजनेबल प्रोटेक्शन के मेजर से वहाँ पे लिए हुए हैं कि फायर से बचाने के लिए या कुछ है कि स्टॉक प्रोटेक्टेड रहे, ठीक है। अब स्टॉक की रॉ मटेरियल की बता रहा है कि रॉ मटेरियल में क्या रहता है क्लाइंट का, एडिबल ऑयल, सोया ऑयल। अब इसमें ना कई बार पॉइंट आ जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को एक केस याद आ रहा है अ-, अभी बात करते करते ही कि चार पाँच साल पहले हमने केस किया था और क्लाइंट का काम था आयरन एंड स्टील की ट्रेडिंग का, ठीक है। तो उन्होंने जब ये स्टॉक की वेरिफिकेशन का मैंने पॉइंट पढ़ा तो <laughs> वहाँ पे पढ़ा कि क्लाइंट के पास, अ, इतने रुपए का दालों का स्टॉक पड़ा है, पल्सेस का स्टॉक पड़ा है। तो हम हैरान ही रह गए देख के कि भाई आयरन एंड स्टील का काम करने वाला बंदा, उसके पास पल्सेस का स्टॉक कहाँ से पड़ा है, पल्सेस का स्टॉक कहाँ से आ गया। तो पता चला कि क्लाइंट ने आयरन एंड स्टील का काम छोड़ दिया और पल्सेस का काम रिसेंटली शुरू कर किया है, ठीक है। तो इस तरह से चीजें भी कई बार पकड़ में आ जाती हैं। अब जैसे इसने लिख दिया कि एडिबल ऑयल, सोया ऑयल का स्टॉक पचहत्तर परसेंट है टोटल स्टॉक का, तो कल को आपको पता लगे कि भाई मैंने तो जब क्लाइंट को लोन दिया था ये तो आयरन एंड स्टील में था, तो ये एडिबल ऑयल और सोया ऑयल का स्टॉक कहाँ से आ गया भाई इसके पास, ठीक है। ये ऐसी माइन्यूट चीजें कई बार मैटर करती हैं देखना। उसी तरह से फिनिश्ड गुड्स के बारे में बता रहा है कि प्रॉपरली पैक्ड है, स्टोर्ड है, इतने परसेंट है फिनिश्ड गुड्स, ठीक है। स्टोर्स एंड स्पेयर्स के बारे में बता रहा है इतना इतना परसेंटेज है, ठीक है। तो कोई स्टॉक जॉब वर्क पे भेजा जा रहा है कि नहीं भेजा जा रहा, नहीं, नॉट एप्लीकेबल, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। Maintenance of stock records properly computerised maintained है या नहीं है, उनके बारे में बता रहा है। Age and quality of stock including slow moving stock, मतलब जो पुराना स्टॉक हो गया है, कौन सा स्टॉक है वन एटी डेज से पुराना। stock statements जो हैं वो टाइमली स्टिपुलेट, टाइमली सही फॉर्मेट में और टाइमली सबमिट हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। ये देखिए, ये तो bank का पॉइंट आ गया कि हाँ भी सबमिट हो रही हैं, ठीक है। अब ये एलसी के बारे में बता रहा है, तो ये आप एक्चुअल में एलसी वाला लेक्चर सुनेंगे और drawing power वाला सुनेंगे तो आपको क्लियर होगा कि ये इनकी ट्रीटमेंट क्या होती है। तो इनकी डिटेल्स पे मैं अभी नहीं जाने वाला। अभी इसने डेटर्स के आ गया कि डेटर्स की एजिंग बता दी, नब्बे दिन तक के कितने हैं, मोर देन नब्बे दिन के कितने हैं, इसने बता दिया कि बियॉन्ड नाइन्टी डेज जो हैं वो नील हैं, ठीक है, डाउटफुल डेट कोई भी नहीं है। अब उसमें बता रहा है कि जो bank को उसने स्टेटमेंट्स दिए हैं वो पार्टी वाइज और एज वाइज दिए हैं कि नहीं दिए हैं। उसने बोला यस, कि जो bank को उसने stock statement में बुक डेट्स की डिटेल्स दी हैं वो पार्टी वाइज और एज वाइज प्रॉपरली बना के दिए हैं, उसमें क्लाइंट ने गलती नहीं की। जो क्वार्टरली स्टेटमेंट्स जाती हैं उसमें भी प्रॉपर डाटा दिया गया है, कोई डिस्क्रिपेंसी उसको नहीं मिली। एडवांस रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर्स का पूरा अकाउंटिंग प्रॉपर किया गया है, जो मैं आपको पॉइंट बता रहा था। उसी तरह से उसने क्रेडिटर्स का बता दिया कि क्रेडिटर्स का सारा पैसा इंक्लूड है या नहीं है, कोई ऐसे क्रेडिटर्स तो नहीं है जिनसे बहुत बड़ी आउटस्टैंडिंग हो या बहुत टाइम से आउटस्टैंडिंग चल रही हो। तो इंटर ग्रुप सेल्स परचेस आपस में सिस्टर कंसर्न्स के साथ की डिटेल्स वो बता दी, रूटिंग वो सारी बता दी कि सही है, bank statements के थ्रू प्रॉपरली रूट हो रहा है, ठीक है।
अब उसके बाद लास्ट में आ गया वेरिफिकेशन का। अब कहते हैं तेईस दो दो हज़ार पंद्रह को एज असेस्ड बाय ऑडिटर्स, हमारे व्यू में स्टॉक कितना था, क्रेडिटर्स कितने थे, ये फॉर्मूला drawing power का भूल जाइए, आप drawing power वाली वीडियो देखिए आपको समझ आ जाएगा कि हमारे व्यू में स्टॉक कितना था, हमारे व्यू में क्रेडिटर्स कितने थे, हमारे व्यू में डेटर्स कितने थे, तो उसके बाद हमारे व्यू में कितनी drawing power बनती है, कितनी लिमिट है, कितनी आउटस्टैंडिंग है। सिमिलरली ऐसे ही कि कितनी drawing power बनती है, कितनी लिमिट है, कितनी आउटस्टैंडिंग है, ठीक है, और कितने कितना हमारे व्यू में एज असेस्ड बाय ऑडिटर, हमारे व्यू में क्या बनता है, कौन सी डेट को, एज ऑन तेईस दो दो हजार पंद्रह, और क्लाइंट ने बैंक को क्या दिया as reported by company on तेईस दो दो हजार पंद्रह। जो तेईस दो दो हजार पंद्रह को कंपनी ने stock statement दी थी, उनके अंदर उन्होंने स्टॉक कितना दिया, क्रेडिटर्स कितने दिए, क्या टोटल वैल्यू थी, क्या डेटर्स दिए, क्या drawing power बना के दी, क्या सैंक्शन लिमिट थी, क्या आउटस्टैंडिंग थी, ठीक है। अगर तो इसमें फर्क आया तो फिर वो यहां पे बताएगा, ठीक है। अगर फर्क नहीं है, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल बराबर है दोनों चीजें, तो फिर तो नील आ गया। अगर फर्क आ गया तो फिर मैं वही आपको आपके साथ सिनेरियो डिस्कस किए हैं कि फर्क ऐसे आने को ये चीजें आ भी सकती हैं फर्क, ठीक है, और आती भी हैं, जब आप चेक करेंगे प्रैक्टिकली पढ़ेंगे तो आएंगी भी ये चीजें, ठीक है। तो आपको इन चीजों का बस खाली ध्यान रखना है। तो यही है stock audit report, आपको पढ़ना और समझना आना चाहिए कि इसमें क्या चीज होती है, क्या रेलिवेंट डाटा पिक करना है। तो बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी कंसेप्ट के साथ मिलूंगा। Thank you for, uh, so much guys.